Kala Patthar-नाटक के छठवें दृश्य में आप सभी का स्वागत है। छठवें दृश्य में पंचायत लगी है और पुनिया के तलाक का फैसला होगा। यहाँ पर संतोषी, पुनिया, दुर्जन, प्रभात, कल्लू सेठ, ग्राम सुधार समिति के दो युवक और ग्रामवासी भी उपस्थित हैं। सरपंच, आप लोग ध्यान से सुनिए। आज यह जाति पंचायत और ग्राम पंचायत की मिली जुली बैठक है। अब पंचायत की कार्रवाई शुरू की जाती है। आज पंचायत की बैठक विशेष रूप से बुलाई गई है। संतोषी किसान की बेटी पुनिया ने पति के अत्याचारों से तंग आकर तलाक के लिए अर्जी दी है। केस काफ़ी दिनों से लंबित है। मेरे पंचों ने केस की काफ़ी छानबीन की है। आज उस पर फैसला लेना है। सबसे पहले पुनिया अपनी बात पंचायत के सामने रखे। पुनिया, 5 वर्ष हो गए जब से गौना हुआ है, मैं इस शराबी आदमी के अत्याचार सह रही हूँ। यह हर तरह से मुझे प्रताड़ित करता है। इसने मेरा जेवर, घर के बर्तन, सभी कुछ शराब की भेंट चढ़ा दिए। घर भी गिरवी रख दिया है। यह इतना गिरा हुआ इंसान है कि इसे पति कहने में भी मुझे ग्लानि होती है। यह मुझसे धंधा कराना चाहता है, मुझे वैश्या बनाना चाहता है। दुर्जन, यह झूठ है, मुझ पर गलत इल्ज़ाम लगा रही है। सरपंच, अभी तुम चुप रहो, तुम्हें भी अपनी बात कहने का मौका दिया जाएगा। अभी पुनिया को अपनी बात कहने दो। पुनिया, मैं सच कह रही हूँ, भगवान जानता है इसने मेरे साथ कितनी नीचता की है। जब मैं घर में अकेली होती हूँ तो यह अपने शराबी दोस्तों को मुझसे छेड़छाड़ करने के लिए भेजता है। ये इसे शराब पिलाते हैं, वे मेरे साथ दुराचार करना चाहते हैं। मैं किसी तरह अपने को बचाकर पिता के घर आ गई हूँ। अब मैं इसके साथ नहीं जाना चाहती। मुझे हर हालत में तलाक चाहिए। सरपंच दुर्जन से, हाँ दुर्जन, अब तुम अपनी बात कहो, तुम्हें अपने पक्ष में क्या कहना है? दुर्जन, यह मेरे ऊपर झूठे इल्ज़ाम लगा रही है। आप इसकी बात पर विश्वास न करिए। यह खुद मेरे दोस्तों पर डोरे डालती है। सरपंच, तब तुम इसे तलाक क्यों नहीं देना चाहते? तुम इसे तलाक देकर और किसी से विवाह कर लो। दुर्जन, मैं नहीं चाहता कि समाज में थू थू हो। यह मेरे घर में ठीक से रहे तो इसको रखने में मुझे कोई कठिनाई नहीं है। यह आराम से मेरे यहाँ रह सकती है। पंच एक, मैंने इसके गांव जाकर पता लगाया। गांव वालों का कहना है कि यह हमेशा शराब में धुत रहता है, रास्ते में बेहोश पड़ा रहता है। पुनिया जो कुछ कह रही है वह सच है। मेरे मत से यह तलाक स्वीकार कर लेनी चाहिए। दुर्जन, मैं पुनिया को अच्छी तरह रखूँगा, मुझे एक मौका दिया जाए, मैं उसे तलाक नहीं देना चाहता। पंच दो, यह तलाक क्यों देना चाहेगा? परेशानी तो पुनिया को है, तलाक की अर्जी तो पुनिया ने दी है। मेरे विचार से तलाक स्वीकार कर लेना चाहिए। दुर्जन, नहीं, मैं तलाक के पक्ष में नहीं हूँ, आप ज़बरदस्ती तलाक नहीं दिला सकते। सरपंच, मैं क्या नहीं कर सकता तुम्हें नहीं मालूम। मैं नारी प्रताड़ना के केस में तुम्हें जेल भी भिजवा सकता हूँ। दुर्जन, यह अन्याय है। सरपंच, न्याय अन्याय देखना मेरा काम है। पुनिया की तलाक सर्वसम्मति से स्वीकार की जाती है। साथ ही जब तक पुनिया दूसरा विवाह नहीं करती तब तक दुर्जन उसे 1000 रुपया गुजारा भत्ता देगा और यदि दुर्जन गुजारा भत्ता नहीं देता तो उसे जेल जाना होगा। मैं अदालत में केस दे दूंगा। दुर्जन, मेरे पास गुजारा भत्ता देने के लिए पैसा नहीं है। पुनिया, मुझे ऐसे नीच आदमी से गुजारा भत्ता नहीं चाहिए, मैं मेहनत मजदूरी करके अपना पेट पाल लूँगी। सरपंच, ठीक है, बिना गुजारा भत्ता के ही तलाक स्वीकार की जाती है। दुर्जन चला जाता है।
सरपंच, अब एक दूसरी अर्जी पर भी सुनवाई करनी है। कल्लू सेठ ने अर्जी दी है कि संतोषी किसान उसका कर्ज नहीं चुका रहा है। क्यों कल्लू सेठ, तुम्हारी क्या शिकायत है? कल्लू सेठ, 5 वर्ष पहले संतोषी ने जमीन रेहन पर रखकर मुझसे 5000 रुपये कर्ज लिया था। कर्ज की शर्तों के अनुसार 5 वर्ष तक रुपया न अदा कर पाने की हालत में रेहन रखी चीज़ कर्जदाता की हो जाती है। अब संतोषी की ज़मीन पर मेरा अधिकार है। अब संतोषी को उस ज़मीन पर खेती करने का अधिकार नहीं रहा।
संतोषी, ऐसा ना कहिए सेठ जी, इस बार फसल होने पर मैं कर्ज चुका दूंगा। कल्लू सेठ, ब्याज पर ब्याज जुड़कर कर्ज की राशि 30,000 हो गई है, कैसे तुम उसे अदा करोगे? संतोषी, धीरे धीरे कर दूंगा। कल्लू सेठ, यह ऐसे ही हमेशा कहता है, पर अदा एक पैसा नहीं करता। संतोषी, पीछे अकाल के कारण अदा नहीं कर पाया। सरपंच, मेरी समझ से संतोषी को थोड़ा और समय देना चाहिए। कल्लू सेठ, मैं एक शर्त पर समय दे सकता हूँ इसे, यह चाहे तो मैं इसका पूरा कर्ज भी माफ कर सकता हूँ। सरपंच, कैसी शर्त? कल्लू सेठ, संतोषी अपनी तलाकशुदा लड़की का विवाह मुझसे कर दे। ग्रामवासी,
क्या क्या यह बुढ़ा इस उम्र में विवाह करेगा? कल्लू सेठ, अभी मेरी उम्र ही क्या है, 60 साल का ही तो हूँ। साठा सो पाठा, लोग तो 80 साल की उम्र में विवाह करते हैं। ग्रामवासी एक, यह मुंह मसूर की दाल, छी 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 छी। कल्लू सेठ, मेरे 6 बेटियां ही हैं, मैं एक बेटा पाने के लिए विवाह करना चाहता हूँ। मैं पितृ ऋण उतारना चाहता हूँ। मेरे मरने के बाद कोई पानी देने वाला तो रहे। विलास के लिए मुझे विवाह नहीं करना है। पुनिया, मुझे यह विवाह स्वीकार नहीं है। कल्लू सेठ, क्यों? मैं तो तुम्हारी जाति का हूँ, तुम तलाकशुदा हो, विवाह करने में क्या हर्ज है? पुनिया, यह प्रस्ताव रखते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती? यह अनमेल विवाह मुझे नहीं करना। कल्लू सेठ, तो तुमसे कोई कुंवारा लड़का थोड़े ही विवाह करेगा। उम्र से क्या होता है? मैं शरीर से पुष्ट हूँ, ज्योतिषियों ने मेरी उम्र 100 साल बताई है। पुनिया, मुझे अब कोई विवाह विवाह नहीं करना है। कल्लू सेठ, मैं तो तुम्हारे भले के लिए कह रहा हूँ, तुम भी सुखी रहोगी और तुम्हारा बापू भी, पूरी जमीन उसे वापस मिल जाएगी। सोच लो, नहीं तो बाद में पछताओगी। कर्ज अदा न कर पाने की हालत में तुम्हारे बापू को जेल भी हो सकती है। संतोषी, मैं जेल जाने को तैयार हूँ। ऐसी जिंदगी से तो जेल अच्छी, वहाँ 2 जून की रोटी तो मिलेगी।
कल्लू सेठ, पुनिया से विवाह होना मेरी कुंडली में लिखा है, ज्योतिष ने मुझे बताया है। पुनिया पिछले जन्म में भी मेरी स्त्री थी, इसका मेरा जन्म जन्मांतर का साथ है। पुनिया, यह गलत है, यह मनगढ़ंत बात है, मैं इन सब पर विश्वास नहीं करती। कल्लू सेठ, तुम्हारे विश्वास न करने से क्या होता है? जो बात लिखी है वह होकर रहेगी। मुझसे तुम्हारा विवाह होना है, इसीलिए यह तलाक हुई है। पुनिया, मैंने कह दिया मैं तुमसे विवाह नहीं कर सकती। सरपंच, खैर छोड़ो इनकी बात, न तुम्हारी रही न इनकी। मेरी बात ध्यान से सुनो। नीचे पड़े पत्थरों में से एक काला और एक सफ़ेद पत्थर उठाकर सबको दिखाते हुए, देखो यह 2 पत्थर मैंने नीचे से उठाए हैं, एक काला है और एक सफ़ेद है। इन्हें मैं इस झोले में डालता हूँ। सरपंच ने बड़ी सफाई से काला पत्थर झोले में डाला और सफ़ेद पत्थर हाथ में छिपा लिया। एक काला पत्थर पहले से झोले में पड़ा है। झोले में एक काला पत्थर और एक सफ़ेद पत्थर पड़ा है। पड़ा है कि नहीं?
पास बैठे पंच को सरपंच दिखाते हुए पूछता है। पंच कहता है झोले में झांक कर, हाँ, एक काला और एक सफ़ेद पत्थर झोले में पड़ा है।
सरपंच झोला टेबल पर रखते हुए पुनिया से कहता है, अब तुम आंख मूंद कर दूसरी तरफ देखते हुए झोले से एक पत्थर निकालो। यदि सफ़ेद पत्थर निकालोगी तो तुम्हें कल्लू सेठ से विवाह नहीं करना पड़ेगा और तुम्हारे बापू का कर्ज भी माफ़ हो जाएगा। लेकिन यदि तुम काला पत्थर निकालोगी तो तुम्हें सभी के सामने अभी कल्लू सेठ से विवाह करना पड़ेगा और तुम्हारे बापू द्वारा कल्लू सेठ से लिया गया पूरा कर्ज माफ़ हो जाएगा। यानी पत्थर चाहे काला निकले या सफ़ेद, कर्ज दोनों स्थितियों में माफ़ हो जाएगा। तुम अपने भाग्य को आजमा कर देख लो। यदि कल्लू सेठ से तुम्हारा विवाह विधाता ने लिखा होगा तो काला पत्थर निकलेगा और यदि नहीं लिखा होगा तो सफ़ेद पत्थर निकलेगा। अब तो तुम्हें कोई ऐतराज़ नहीं? पुनिया, मुझे थोड़ा सा सोचने दो। सरपंच, सोच लो, अच्छी तरह सोच लो, यह तुम्हारी जिंदगी का मामला है। पुनिया मन ही मन कहती है, लगता है मेरे साथ छल किया जा रहा है। कहीं झोले में दो काले पत्थर तो नहीं डाल दिए? मैं क्या करूं? यदि मैं पत्थर निकालने से इनकार करती हूं तो बापू का कर्ज माफ नहीं होगा। हो सकता है ये लोग फरेब करके उन्हें जेल में डालवा दें। तब मैं क्या करूं? यदि मैं एक साथ दोनों पत्थर निकालकर भेद खोलने का प्रयास करती हूँ तो भी काम नहीं बनेगा। कर्ज तो माफ़ होगा नहीं। हाँ, यदि मैं पत्थर निकालती हूँ और वह काला निकलता है तो इस खूंसट बुढ़े के साथ विवाह करके पूरी जिंदगी नरक भोगना पड़ेगा। हे प्रभु, मैं क्या करूं? मेरे सामने अंधकार ही अंधकार दिखाई दे रहा है। इन जालिमों ने मुझे हर तरफ से घेर लिया है। मैं क्या करूं? थोड़ी देर तक आंखें बंद करके सोचती है। फिर पुनिया पंचों के सम्मुख होकर कहती है, मैं पत्थर निकालने के लिए तैयार हूँ। सरपंच, ठीक है, देर आए दुरुस्त आए। पुनिया, लेकिन राजीनामा के सारे कागजात दस्तखत करके मेरे बापू के हवाले कर दिए जाएं। तलाक मंजूरी और बापू के कर्ज माफी के कागजात पहले देने होंगे, तभी मैं पत्थर निकालूंगी। सरपंच, सभी कागजात पहले से तैयार कर लिए गए हैं। मुझे अनुमान था कि यह शर्त तुम ज़रूर स्वीकार कर लोगी। सरपंच सारे कागजात पुनिया को देता है। पुनिया उन्हें देखती है और बापू को दे देती है। संतोषी, बेटी, यह तुम क्या कर रही हो? मेरे लिए अपनी जिंदगी क्यों दांव पर लगा रही हो? मेरी चिंता मत करो बेटी।
पुनिया, ईश्वर को यही मंजूर है। मैं पूरी तरह घिर चुकी हूँ बापू। अब मेरे भाग्य में जो लिखा होगा वही होगा। संतोषी, भाग्य के हवाले अपने को मत करो। पुनिया, अब और कोई चारा नहीं है बापू। मैंने तय कर लिया है कि मैं पत्थर निकालूंगी। कल्लू दो फूलों के हार निकालकर टेबल पर रखता है। कल्लू सेठ, इन्हें पहनवाकर मेरा विवाह करवाइएगा सरपंच जी। सरपंच, हाँ, हार पहले से ही लेकर आ गए हो। कल्लू सेठ, पुनिया से मेरा विवाह होना लिखा है, मैं पहले से ही स्वप्न में देख चुका हूँ। मेरा स्वप्न जरूर सच होगा। पुनिया हारों को बड़े गौर से देखती है। पुनिया, इन्हें विवाह हो जाने का पूरा विश्वास क्यों है? मुझे कुछ गड़बड़ लग रही है। कल्लू सेठ, कुछ गड़बड़ नहीं है, मेरा देखा स्वप्न गलत नहीं हो सकता। पुनिया सरपंच से कहती है, क्या मैं झोले के पत्थर देख सकती हूँ? सरपंच, पत्थर झोले में डालने के पहले मैंने सभी को काला और सफ़ेद पत्थर दिखा दिया था। झोले में डालने के बाद पंच महोदय को भी मैंने पत्थर दिखा दिए हैं। तुम्हें पंचायत पर विश्वास होना चाहिए। अब तुम्हें पत्थर नहीं दिखाए जा सकते। पुनिया, क्यों? सरपंच, यदि तुम उनकी आकृति देख लोगी तो अपनी इच्छा से अनुकूल पत्थर निकाल लोगी। टटोलकर पत्थर पहचाना जा सकता है। पुनिया एकाग्र होकर कुछ सोचती है। सरपंच पुनिया से कहता है, अब देर करना ठीक नहीं है, शीघ्र पत्थर निकालो। पुनिया दूसरी ओर देखते हुए आंखें बंद करके झोले में हाथ डालती है और एक पत्थर मुट्ठी में लिए बाहर निकालती है। इसके बाद उसके ऊपर दूसरा हाथ रखकर मस्तक से लगाती है और हाथ नीचे की ओर लाते समय पत्थर धीरे से ज़मीन पर गिरा देती है। पत्थर काले सफ़ेद पत्थरों में मिल जाता है। पुनिया, अरे पत्थर तो नीचे गिर गया, मैं देख ही नहीं पाई कि काला था या सफ़ेद। कल्लू, इसने पत्थर जानबूझकर नीचे गिरा दिया, काला ही रहा होगा इसीलिए गिरा दिया। पुनिया, मैं भगवान की कसम खाकर कहती हूँ कि मैंने पत्थर का रंग नहीं देखा, धोखे से पत्थर गिर गया। कल्लू सेठ, ऐसा कैसे हो सकता है? पुनिया, खैर कोई बात नहीं, मैं झोले से दूसरा पत्थर निकालती हूँ। यदि वह सफ़ेद होगा तो मैंने पहले काला पत्थर निकाला था, और यदि काला निकलेगा तो मैंने पहले सफ़ेद पत्थर निकाला था।
कल्लू सेठ, नहीं नहीं, दोबारा क्यों निकालोगी? सरपंच, मैं फिर से काला और सफ़ेद पत्थर झोले में डालता हूँ, तुम दोबारा पत्थर झोले से निकाल लो।
पुनिया, नहीं, ऐसा नहीं होगा। मैं झोले में बचा पत्थर ही निकालूंगी, बार बार नया नाटक नहीं करूंगी। मैं जो कह रही हूँ उसमें गलत क्या है? बचा पत्थर बता देगा कि कौन सा पत्थर पहले निकाला था। युवक एक, पुनिया ठीक कह रही है, झोले में बचा पत्थर निकालने में क्या ऐतराज़ है? उसे पत्थर निकालने दिया जाए। ग्रामवासी एक, बचे पत्थर से तो पता लग ही जाएगा, पुनिया को पत्थर निकालने दो। कल्लू सेठ, नहीं, यह गलत है। ग्रामवासी एक, इसमें गलत क्या है? तुम लोगों को बात समझ में क्यों नहीं आ रही है? बचे पत्थर को देखकर साफ पता लग जाएगा कि पहले कौन सा पत्थर निकाला था। युवक दो, पुनिया को पत्थर निकालने दो, बेचारी दुखिया को इतनी देर से तंग कर रहे हो। अन्य ग्रामवासी, हाँ हाँ, पुनिया को पत्थर निकालने दो, पत्थर निकालने दो। सरपंच, जनमत का हमें आदर करना ही होगा। पुनिया से, झोले से पत्थर निकालो। पुनिया आंख बंद करके झोले से पत्थर निकालती है, उसे देखती है और सभा को दिखाती है। पुनिया, आप सभी लोग अच्छी तरह देख लो, यह पत्थर काला है। इसका मतलब यह कि पहले निकाला गया पत्थर सफ़ेद था। ग्रामवासी दो, बिल्कुल सफ़ेद ही रहा है, अब तो कोई संदेह बाकी ही नहीं रहा। सरपंच पुनिया से, तुम जीत गई, कर्ज और विवाह से मुक्त हो गई, अब पंचायत की कार्रवाई समाप्त हो जाती है। कल्लू सेठ, मैं तो बर्बाद हो गया, कहीं का ना रहा। सरपंच, तुम्हारा भाग्य ही खराब है, मैं क्या करूं? मैंने तो झोले में दो काले पत्थर ही डाले थे, निर्णय तुम्हारे पक्ष में ही आना था, पर इस चालाक लड़की ने मेरा सारा खेल चौपट कर दिया। सब जाते हैं, केवल पुनिया, संतोषी और प्रभात खड़े रह जाते हैं। संतोषी, ईश्वर ने हमारी रक्षा की, अब मुझे समाज का कोई डर नहीं। प्रभात पुनिया से, आज मान गया, सुंदरता के साथ तुम्हारे पास दिमाग भी है, तुम्हारी बुद्धि को मैं नमन करता हूँ। पुनिया, क्यों लज्जित करते हो? दोनों एकटक एक दूसरे को देखते हैं। एक ओर से नट-नटी प्रवेश करते हैं और गीत गाते हैं, देश हमारा हम हैं इसके, जागो और जगाओ। यह गीत डिस्क्रिप्शन में आप लिखा हुआ देख सकते हैं। सभी दृश्यों में आए हुए गीतों को डिस्क्रिप्शन में लिखा गया है। यहीं पर यह नाटक समाप्त होता है। धन्यवाद। अगले वीडियो में हम इस पर आधारित पाठ्य सामग्री लेकर उपस्थित होंगे। धन्यवाद।